नमस्कार स्वागत आप सभी कवी के नीज में और मैं हूँ आपके साथ दिपिका पांडे Reliance Industries के चेयर मैन मुकेश अंबानी के घर की खुशियों में चार चांद लग गये हैं खुशी भी ऐसे जिसकी वज़े से अंबानी परिवार में सब की चहरे पर मसकान है खुशी के वज़ा क्या है वो आपको आगे बताएंगे लेकिन पहले मुकेश अंबानी की Personal Life के बारे में आपको वो बाते बताने जा रहे हैं जो शायद ही आपको पता हो क्या आपको पता है कि मुकेश अंबानी को किन चीजों से डर लगता है और बताया था कि वो काफी शर्मीले हैं और पबलिक के सामने बोलने से उन्हें बहुत जादा डर लगता है जब भी कभी उन्हें कैमरे के सामने आकर लोगों के सामने बोलना पड़ता है तो वो काफी परिशान हो जाते हैं बहुत जादा खुद को प्रिपेर करते हैं, तब जाकर वो कुछ बातें बोल पाते हैं। उनके बारे में एक और खास बात आपको बता दू, उन्होंने आज तक शराप को कभी हाथ भी नहीं लगाया। दुनिया के ग्यारवे सबसे अमीर बिजनसमैन पोनी के बावजूद भी मुकेश काफी सरल जुन्दगी जीते हैं। भारत में ही नहीं दुनिया में सबसे महंगा घर एंटीलिया अंबानी का ही हैं। मुकेश अम्बानी परिवार को काफी एहमियत देते हैं, वो चाहे कितना भी बिजी हो लेकिन हर संडे को अपनी मा, पतनी और बच्चों के साथ समय जरूर बिताते हैं। नीता अम्बानी कई चैरिटी प्रोजेक्ट्स में लगी हुई हैं जैसे कि आपदा, रहत, शिक्छा और उचित, मानो, संसाधन, प्रबंधर। अब आपको बताते हैं कि आखेर अम्बानी परिवार में खुशियों की लहर दोडने के पीछे वज़ा क्या है। दरसल मुकेश और नीता अम्बानी नाना नानी बन गए हैं। उनकी बेटी ईशा अम्बानी ने दो जुड़वा बच्चों को जन्द दिया है। इसमें एक बेटा और एक बेटी है। बेटे का नाम कृष्णा और बेटी का नाम आदिया है। जानकारी के लिए बता दे कि 2018 में ईशा अम्बानी की शादी आनंद पीरामल के साथ हुई थी। आनंद बिजनस ग्रुप पीरामल के मालिक आजय के बेटे हैं। दुनिया के टॉप 10 अमीरों की लिस्ट में शुमार मुकेश अम्बानी और आनंद की शादी सबसे महंगी श जरू बताईएगा देश दुनिया की तमाम बड़ी खबर के लिए आप देखते रहें वीके निउस।